एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि एक आदमी लिन से कहता है कि मेरे यंग मास्टर आपसे मिलना चाहते हैं और वो लिन को शिप के ऊपर आने के लिए कहता है। जब लिन शिप पर जाता है तो एक आदमी लिन के पास आता है और कहता है कि हम लोग काफी दिनों बाद मिल रहे हैं। जब से तुमने उस कॉम्पिटिशन को जीता है तब से तुम्हारा नाम काफी फेमस हो गया है। क्या तुम्हें पता है इस वक्त तुम सिर्फ अपनी कंट्री में नहीं बल्कि दूसरी कंट्रीज में भी काफी ज्यादा मशहूर हो चुकी हो। और जब मैंने तुम्हारे बारे में ये सुना तो मैं भी तुमसे मिलना चाहता था, इसीलिए मैं तुमसे मिलने तुम्हारे सेक्ट में जा रहा था। लेकिन मैंने सुना कि तुमने अपना सेक्ट छोड़ दिया है और अब तुम अपने मास्टर का बदला लेने के लिए खुद को स्ट्रॉन्ग बना रहे हो। मेरे पास तुम्हारे लिए एक बहुत ही अच्छा ऑफर है जिसको अगर तुम एक्सेप्ट कर लो तो तुम और भी ज्यादा मशहूर हो जाओगे। तुम्हें पता होगा मेरी कंट्री में चार मेजर सेक्ट हैं और जल्द ही हमारे चारों मेजर सेक्ट के बीच एक बड़ा कंपटीशन होने वाला है जो कि तुम्हारे पिछले कंपटीशन से भी ज्यादा मुश्किलों से भरा होगा। अगर तुम हमारे साथ मिलकर हमारे सेक्ट की तरफ से उस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करो तो हम तुम्हें काफी अच्छा प्राइज देंगे और साथ ही तुम्हारी हर चीज में मदद करेंगे। और वैसे भी तुमने अपना सेक्ट छोड़ दिया है और मुझे नहीं लगता कि तुमने अभी तक कुछ भी सोचा है कि तुम कहाँ जाने वाले हो, इसलिए तुम हमारे साथ हमारे सेक्ट में चलो। हम तुम्हें रहना, खाना पीना, कल्टीवेशन, रिसोर्सेज सभी चीजें प्रोवाइड कराएंगे और तुम्हें स्ट्रॉन्ग बनने में मदद करेंगे। इससे तुम्हारा भी फायदा होगा और हमारा भी फायदा होगा। अगर हम इस कॉम्पिटिशन को जीत जाएंगे तो पूरी कंट्री पर पांच साल के लिए हमारा रूल होगा, जिसके बाद तुम और भी ज्यादा मशहूर हो जाओगे। उसकी बात सुनकर लिन कहता है कि मैं तुमसे सहमत हूँ, मुझे केवल स्ट्रॉन्ग बनकर अपने मास्टर का बदला लेना है। ये सुनकर वो आदमी कहता है कि ये तो बहुत अच्छी बात है, तुम्हें केवल हमारे सेक्ट में एंटर होने के लिए एक छोटा सा टेस्ट देना होगा जो तुम्हारे लिए काफी इजी रहेगा क्योंकि तुम पहले से ही काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो। इसके बाद वो यंग मास्टर लिन को एक सील के बारे में बताता है। वो कहता है कि हमारी कंट्री में एक जगह है जहाँ सील लगी है और हमारा मानना है कि वहाँ पर काफी सारा रेयर ट्रेजर हो सकता है। अगर तुम उस सील को तोड़ने में कामयाब हो जाते हो तो तुम्हें वहाँ से कुछ खास भी मिल सकता है। इसके बाद वो आदमी लिन को चारों मेजर सेक्ट के एल्डर के बारे में बताता है कि वो सभी लोग कितने ज्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। इसके बाद उस आदमी का यंग मास्टर आता है और वो लिन से कहता है कि मैंने तुम्हारे बारे में काफी कुछ सुना है, मेरा ये साथी हर वक्त तुम्हारी ही तारीफ करता रहता है और आज मुझे तुमसे मिलकर काफी अच्छा लगा। इसके बाद वहाँ पर जीवी नाम का एक और आदमी आता है। यंग मास्टर जीवी को लिन से इंट्रोड्यूस कराते हैं और वो जीवी को बताते हैं कि ये वही मशहूर ली यून है जिसने व्हाइट वाटर सिटी का कंपटीशन जीता है। ये सुनकर जीवी कहता है कि मुझे किसी की सुनी हुई बातों पर विश्वास नहीं है और वो लिन से मुकाबले के लिए चैलेंज करता है। वो कहता है कि आ जाओ, देखते हैं कि हम दोनों में से कौन ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। लेकिन तभी उसके यंग मास्टर उसे रोकते हैं और कहते हैं कि रुक जाओ, लिन हमारा मेहमान है और उसके साथ मेहमानों जैसा ही बर्ताव करो। लेकिन जीवी यंग मास्टर से कहता है कि ये हमारा मेहमान नहीं हो सकता, ये सिर्फ कचरा है, इसीलिए इसके सेक्ट वालों ने इसे बाहर निकाल दिया। मैं इसे कभी भी अपने सेक्ट में एक्सेप्ट नहीं करूंगा। इसके बाद जीवी वहां से चला जाता है और यंग मास्टर लिन को अपनी बोट में अंदर लेकर जाते हैं जहां पर कुछ कल्टीवेटर्स आपस में मुकाबला कर रहे थे।
उन लोगों को देखकर लिन सोचता है कि इनके पास स्पिरिचुअल पावर तो काफी अच्छी खासी है, लेकिन इन लोगों को मार्शल आर्ट की जरा सी भी नॉलेज नहीं है। अगर ये अपनी स्पिरिचुअल पावर के साथ मार्शल आर्ट को मिलाकर सही से इस्तेमाल करें तो इनके हमले और भी ज्यादा खतरनाक हो सकते हैं। जब उन लोगों का मुकाबला खत्म हो जाता है तो जीबे दोबारा से लिन के सामने आकर उसे चैलेंज करता है और कहता है कि अगर हिम्मत है तो मेरे साथ मुकाबला करो, और अगर तुमने मेरे साथ मुकाबला नहीं किया तो मैं समझूंगा कि तुम कायर हो और तुमने वाटर सिटी का कंपटीशन किसी चीटिंग के जरिए जीता है। जीफी की ये बात सुनकर वहाँ खड़े सभी कल्टीवेटर लिन को उकसाने लगते हैं। तो लिन भी जीफी का चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है और उसके सामने मुकाबले के लिए तैयार हो जाता है। जीफी लिन से कहता है कि मैं तुम्हें अपने एक ही हमले में हरा दूंगा। तो लिन उससे कहता है कि ठीक है, पहले तुम हमला करो। जैसे ही जीफी लिन पर हमला करता है तो लिन अपनी टाइगर फिस्ट का इस्तेमाल करता है, इसकी वजह से जीफी काफी दूर पीछे की तरफ हट जाता है। अब ये देखकर जीफी को काफी ज्यादा गुस्सा आता है और वो लिन पर लगातार काफी सारे हमले करता है, लेकिन लिन उसके सभी हमलों को काफी आसानी से डॉज कर लेता है। जिसके बाद जीफी पानी में गिरने वाला था, लेकिन तभी वो खुद को बचाता है और जंप करके लिन पर अपने फायर ऑरा से हमला करता है, लेकिन लिन उसके फायर ऑरा के हमले को भी काफी आसानी से डॉज कर लेता है। लेकिन क्लोज कॉम्बैट में जीवी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इसीलिए लिन उसे दूरी बनाता है और एक पिलर पर जाकर खड़ा हो जाता है। ये देखकर जीवी लिन से कहता है कि तुम्हें क्या हुआ, मेरे साथ फाइट करो, लगता है कि तुम्हें मुझसे डर लग रहा है। जीवी की ये बात सुनकर वहाँ बैठे कुछ एल्डर लिन का मजाक उड़ाने लगते हैं और कहते हैं कि ये सच में एक कचरा है, मुझे यकीन नहीं होता कि इसने वाटर सिटी का कंपटीशन जीता है, मुझे तो लगता है कि ये सिर्फ एक अफवाह है। इसके बाद जीफी कहता है कि अब मैं तुम्हें खत्म कर दूंगा। इसके बाद वो लिन पर अपना जोरदार हमला करता है, लेकिन तभी लिन एक फॉर्मेशन बनाता है जो कि उसने हाल ही में सीखी थी। जैसे ही जीवी उस फॉर्मेशन से टकराता है तो वो फॉर्मेशन जीवी को काफी दूर ढकेल देती है। जिसके बाद जीवी इतना ज्यादा इंजर्ड हो जाता है कि वो दोबारा अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो पाता। तभी यंग मास्टर अपने कुछ लोगों को जीवी को देखने के लिए भेजते हैं और लिन वापस से अपने घोड़े के पास चला जाता है। तभी यंग मास्टर लिन के पास आते हैं। लिन यंग मास्टर से कहता है, अगर आप मुझसे तोड़ फोड़ का हर्जाना लेने आए हैं तो मैं आपको बता दूं कि मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है। तो यंग मास्टर कहते हैं कि मुझे तुमसे कोई पैसे नहीं चाहिए, मैं तो तुम्हारी तारीफ करने आया था, तुम काफी ज्यादा स्ट्रांग हो, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे सेक्ट में आ जाओ और उस कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करो। अगर तुम्हें बदले में कुछ पैसे चाहिए तो मैं तुम्हें वो भी देने को तैयार हूँ, मुझे बताओ आखिर तुम्हें क्या चाहिए। तो वो कहता है कि मुझे एक हाई ग्रेड स्पिरिट पिल चाहिए जिससे मेरी कल्टीवेशन बूस्ट हो जाएगी, क्या तुम मुझे वो दे सकते हो? तो ये सुनकर वो यंग मास्टर थोड़ी सोच में पड़ जाता है और वो कहता है कि मुझे इसके बारे में अपने फादर से बात करनी होगी। जिसके बाद हमारा ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।